हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel AR study GYAN पे। तो जैसा कि आप सबको पता ही कि हम यहाँ पर आपकी जो bsc 2nd year maths में आपकी बुक चलती है Real Analysis यानी वास्तविक विश्लेषण, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर हम लगातार बात कर रहे हैं, जिसमें हमने लगभग आपके दो यूनिट हमने आपके लिए कंप्लीट वहाँ पर करवा दिए। जितने भी दो यूनिट में से इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बन सकते हैं हमने वो most important question with solution आपको कंप्लीट करवा दिए। अगर जिन भी स्टूडेंट्स ने इससे पहले की क्लासेस नहीं दे रखी तो हमने सेपरेट इसकी प्लेलिस्ट बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप सभी पहले वाली क्लासेस आप देख सकते हैं। और आज हम यहाँ पर आपके लिए नई यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपकी यूनिट नंबर फोर्थ, जो कि होती है सांतत्यता यानी कंटिन्यूटी, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी ये यूनिट होती है। तो आप इसे बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से समझिएगा। इसमें हम यहाँ पर केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो आइए यहाँ पर हम समझते हैं। उससे पहले यहाँ पर एक डेफिनेशन पे बात कर लेते हैं, क्योंकि ये डेफिनेशन काफ़ी बार जो आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं उसमें काफ़ी बार पूछ ली जाती है। तो कौन सी है आपकी सांतत्यता की यहाँ पर कोशी वाली परिभाषा, जो कि क्या है, फलन एफ विवृत अंतराल, विवृत अंतराल अच्छी तरह से हमने आपको बता रखा है। तो विवृत अंतराल आई पर परिभाषित हो तो फलन एफ उस अंतराल के किसी बिंदु पर एक्स इक्वल टू ए पर क्या होता है, सतत होता है, यानी कंटिन्यू यहाँ पर आपके होता है। यहाँ पर इसकी कंडीशन क्या है कि यदि यहाँ पर आपकी जो एक्स फ्लोन है वो ग्रेटर देन है जीरो से, तो इसके लिए धनराशि जो यहाँ पर लैम्डा है वो आपके यहाँ पर जीरो से ग्रेटर देन होगा। तो इस कंडीशन में यहाँ पर आप देखेंगे कि जो यहाँ पर फंक्शन एक्स का फंक्शन है माइनस जो ए का फंक्शन है, इसका अगर हम यहाँ पर मॉड लेते हैं, मापांक लेते हैं, तो वो हमेशा किससे आता है, यहाँ पर हमारे हमारे यहाँ पर लेस देन होता है एक्स लोन से, ओके। और यहाँ पर आपके जो एक्स माइनस ए का मापांक है यानी मॉड है वो हमेशा यहाँ पर हमारे लेस देन होगा लैम्डा से। तो ये कंडीशन आपको अच्छी तरह से याद रखनी है, इसका हम यूज़ भी कई जगह पर करने वाले हैं। उसके बाद आती है यहाँ पर आपकी सांतत्यता की हैनी परिभाषा, जो कि काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछ ली जाती है, जो कि है बिंदु ए के सामीप्य में परिभाषित एफ ए पर क्या कहलाता है, स्वतंत्र कहलाता है यानी कंटिन्यूस कहलाता है। यदि ए को अभिवृत होने के वाले अनुक्रम यानी सीक्वेंस आपके यहाँ पर आप देखेंगे ए एन के संगत फलनीय मानों का अनुक्रम एफ ए ए एन यानी ए एन का फंक्शन हो तो एफ ए को यहाँ पर अभिसृत वो होता है। तो आपको इसकी परिभाषा यहाँ पर याद कर लेनी है, काफ़ी बार पूछ ली जाती है आपके सेक्शन ए में। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं आज के हम यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहले वाला हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आज का फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि काफ़ी ज़्यादा बार यूनिवर्सिटी में पूछा गया है कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके काफ़ी आते हैं कि examining the following functions are continuous at x equal to a, यानी आपको कोई सी भी वहाँ पर लिमिट दे दी जाएगी कि आपको एक्स इक्वल टू जीरो या एक्स इक्वल टू ए, तो यहाँ पर आपको क्या है एक्स इक्वल टू ए पर यहाँ पर आपको इसकी क्या करनी है, यहाँ पर जाँच करनी है। तो यहाँ पर निम्न फलनों के लिए x इक्वल टू ए पर आपको सांतत्यता की यानी कंटिन्यूटी की आपको यहाँ पर जांच करनी है। अब कंटिन्यूस कैसे होगा तो वो अभी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो यहाँ पर आपको दो फंक्शन दे रखे हैं, सबसे पहले हम ए वाला करेंगे, उसके बाद हम बी वाला करेंगे। तो ए वाला फंक्शन हमारा क्या है, f x equal to one upon में एक्स माइनस ए। तो यहाँ पर हम लेते हैं हमारा जो फंक्शन है, उससे पहले हमारे यहाँ पर जो क्या दे रखी है एक यहाँ पर इक्वेशन की, यहाँ पर आपको एक्स इक्वल टू क्या रखना है, ए रखना है। तो ये कंडीशन है हमारे एक्स इक्वल टू ए पे हमें यहाँ पर ये क्वेश्चन को करना है। तो हमारे यहाँ पर फंक्शन क्या दे रखा है, फर्स्ट वाले में आप देखेंगे f x equal to one upon में एक्स माइनस ए ये दे रखा है। अब जब भी हम सांतत्यता निकालते हैं तो हमें यहाँ पर आर एच एल लेना होता है और एक क्या लेना होता है, एल एच एल लेना होता है। यानी आर एच एल का मतलब होता है राइट हैंड लिमिट और यहाँ पर जो एल एच एल का मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट, ओके।
तो यहाँ पर हमारे आपको आर एच एल और एल एच एस किस प्रकार लेना होता है, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिमिट लेनी होती है। लिमिट हमेशा क्या रहती है, यहाँ पर एस से लेकर आपके जीरो तक यहाँ पर आपकी लिमिट होती है, यानी एस टेंस टू यहाँ पर आपकी जीरो ये लिमिट होती है। ओके, और यहाँ पर हमारे फंक्शन क्या दे रखा है, हमारे यहाँ पर फंक्शन होता है एफ ब्रैकेट में ए प्लस एच। यहाँ पर हमेशा आपकी जब आर एच एल में आपकी यही आपकी लिमिट होगी और एल एच एल में आपकी ये वाली लिमिट होती है एफ ए माइनस एच। यहाँ पर होती है आर एच एल में एफ ए प्लस एच और यहाँ पर होती है एफ ए माइनस एच। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर जो आपकी फंक्शन दे रखा है a upon h, a plus h, ये एक तरह से आपका ए की वैल्यू का काम कर रहा है। किसकी वैल्यू का काम कर रहा है, ए की वैल्यू है, यानी जो ये ए प्लस एच लिखा है ये एक तरह से यानी आप मान लीजिए एक्स की वैल्यू का काम कर रहा है। तो यहाँ पर इस एक्स की वैल्यू को आपको कहाँ रखना पड़ेगा, आपकी फंक्शन की वैल्यू में आपको रख देना है। यहाँ पर आप दोबारा देखिएगा कि यहाँ पर जो आपके ब्रैकेट में एफ ए प्लस एच नज़र आ रहा है, इसको हमें कहाँ रखना होगा, हमारा जो फंक्शन है एक्स की जगह वहाँ पर हमें रख देना है। तो हम यहाँ पर एक्स की जगह क्या रख देंगे, ए प्लस एच और माइनस ए, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर ए से ये ए कट जाएगा क्योंकि ये प्लस में और वो माइनस में, और क्या बचेगा वन अपॉन एच यहाँ पर आपके बच जाता है। और यहाँ पर आप देखेंगे एच की लिमिट क्या है कि यहाँ पर आपको जीरो, जैसे यहाँ पर एच के अपॉन में जीरो रखेंगे आप अच्छी तरह से आप सबको पता है कि वन अपॉन जीरो क्या बनाता है, इनफाइनाइट बनाता है, तो यहाँ पर इनफाइनाइट आ जाता है। अब बात करते हैं हम एल एच एल की, तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ए माइनस एच है, ये पूरी वैल्यू क्या है, एक तरह से आपके एक्स की वैल्यू है, इसको आपको कहाँ रखना है, इस फंक्शन में यहाँ पर आपको रखना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे हम यहाँ पर x की जगह क्या रखेंगे, a माइनस एच हम यहाँ पर रख देते हैं, माइनस ए बाहर यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद में क्या होगा, ए से यहाँ पर ए माइनस ए कट जाएगा और क्या बचेगा, माइनस वन अपॉन एच यहाँ पर बच जाता है। और एच की जगह जैसे हम यहाँ पर लिमिट जीरो रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, माइनस इनफाइनाइट, और यहाँ पर क्या आ रहा था इनफाइनाइट, यानी दोनों अलग है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि आर एच एल है वो नॉट इक्वल टू आपके एल एच एल के यहाँ पर होता है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर हमारा फर्स्ट वाला था तो वो तो हमारा कैसा है यहाँ पर सतत नहीं है, क्योंकि ये दोनों कैसे आ रहे हैं, नॉट इक्वल यहाँ पर आपके आ रहे हैं। अब बात करते हैं हम बी वाले की, तो बी वाले को आप बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। अब बी वाले में भी बस वैसा ही करना है कि यहाँ पर आप ये फंक्शन हमें यहाँ पर दे रखा है, तो इस फंक्शन में क्या होगा कि जैसे कि यहाँ पर आप देखिए a x equal to a पे हमें यहाँ पर रखना है और हमें यहाँ पर ये फंक्शन यहाँ पर दे रखा है जहाँ x not equal to zero होना चाहिए और यहाँ पर एक्स इक्वल टू जीरो यहाँ पर हमारी कंडीशन है। सबसे पहले हम यहाँ पर आर एच एल लेते हैं, उसके बाद एल एच एल को हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। आर एच एल की क्या कंडीशन होती है, limit h h tends to यहाँ पर जीरो और यहाँ पर फंक्शन में क्या होता है, ए प्लस एच होता है। अब आपको सिंपल क्या करना है, जो यहाँ पर ए प्लस एच है उसको कहाँ रख देना है, हमारे यहाँ पर जो ऊपर एक्स की जगह आपको वहाँ पर रख देना है। यहाँ पर एक्स की जगह क्या आ जाएगा, ए प्लस एच आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक्स की जगह क्या आ जाएगा, ए प्लस एच यहाँ पर आपके आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखिएगा a plus h minus a और यहाँ पर भी एच प्लस एच और यहाँ पर माइनस ए आ जाता है। यहाँ पर हमने सिंपल बस ये करा है कि यहाँ पर जो ए प्लस एच की वैल्यू है वहाँ पर हमने इस एक्स पे रख दिया और एक बार इस एक्स में यहाँ पर हमने रख दिया है। ओके, इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर ए से यहाँ पर ये ए माइनस ए कट हो जाएगा, यहाँ पर ए से ये माइनस ए कट हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा, एच बचेगा, और यहाँ पर भी कोस वन अपॉन एच यहाँ पर आपके बच जाता है। अब यहाँ पर आप देखिएगा कि जैसे हम यहाँ पर एच टेंस टू जीरो रखते हैं, यानी एच की लिमिट जीरो रखते हैं तो बाहर तो जीरो, और यहाँ पर वन अपॉन एच की जगह वन अपॉन जीरो रखेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इन्फाइनाइट, यानी कोस इन्फाइनाइट आ जाता है। और ये जो बाहर जीरो दे रखा है वो इस पूरे कोस इन्फाइनाइट को क्या बना देगा, जीरो बना देगा, तो हमारा आर एच एल क्या आ जाता है, जीरो। अब बात करते हैं हम एल एच एल की। तो एल एच एल में यहाँ पर आप देखेंगे एफ ए माइनस एच यहाँ पर आपकी लिमिट होती है, आपको अच्छी तरह से पता है। उस ए माइनस एच को आपको जो ऊपर फंक्शन था उस फंक्शन में आपको रख देना, तो ए माइनस एच इधर भी आ जाता है, ए माइनस एच इधर भी, ए से ए कट जाएगा, इधर भी ए से ए कट जाएगा। यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस एच बचेगा, और यहाँ पर कोस ब्रैकेट में माइनस वन अपॉन एच बच जाता है। और आप सबको ये रूल तो आपने पढ़ रखा होगा इलेवन ट्वेल्थ क्लास में कि अगर कोई वैल्यू कोस में माइनस की है तो किस में चेंज हो जाती है, आपकी प्लस में चेंज आपकी हो जाती है। अगर कोस में कोई सी भी वैल्यू अगर माइनस में है तो किस में चेंज हो जाती है, प्लस में चेंज यहाँ पर आपकी हो जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कोस के अंदर ये माइनस वन अपॉन एच है तो ये क्या बना देगा, कोस वन अपॉन एच यहाँ पर बना देगा। और यहाँ पर ब्रैकेट के बाद माइनस माइनस एच आता है यहाँ पर आपके। अब यहाँ पर क्या होगा कि एच की जगह आप जीरो रखेंगे तो ये भी जीरो, यहाँ पर ये पूरा ही इसको क्या बना देगा, जीरो। तो यहाँ पर हमारा आ चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर फंक्शन एक्स की जगह भी रखना होता है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक्स इक्वल टू ए रखा है और एक्स की वैल्यू यहाँ क्या दे रखी है, यहाँ पर जीरो दे रखी है। यानी अगर हम यहाँ पर ए की जगह क्या रखते हैं, जीरो रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें दे रखा है एक्स इक्वल टू ए है, तो यहाँ पर ए की वैल्यू भी हम जीरो रख सकते हैं, तो क्या आ जाएगा, एफ जीरो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर हमारी जो ए की फंक्शन है यानी एफ ए है वो कैसे निकल के आता है, जीरो। तो अगर आपका आर एच एल भी जीरो आ चुका है, एल एच एल भी जीरो आ चुका है और एफ ए भी फंक्शन ए भी अगर जीरो आ जाता है, नहीं अगर जब तीनों कंडीशन हमारी जीरो आ जाती है या सेम आ जाती है, आप एक तरह से ये कह सकते हैं कि अगर तीनों वैल्यू सेम आती है तो उस कंडीशन में वो हमारा कैसा होता है, सतत यहाँ पर हो जाता है। जब भी, भी आपकी R H L, L H L और जो फंक्शन ए का फंक्शन है वो तीनों वैल्यू आपकी अगर सेम आ जाती है तो उस कंडीशन में हम कह सकते हैं कि वो हमारा कैसा होता है, सतत होता है, यानी कंटिन्यूटी यहाँ पर हो जाती है। तो ये हमने यहाँ पर प्रूव करके बता दिया। इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब बस इससे सिमिलर क्वेश्चन आपका एक और है जिसे भी आप बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। फिर इसके बाद हम आपको एक ऐसी थ्योरम कराने वाले जो कि काफ़ी ज़्यादा बार यहाँ पर यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछी जाती है, आप उस थ्योरम को भी अच्छी तरह से समझिएगा। उससे पहले हम ये क्वेश्चन पर बात करते हैं जो कि काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पर भी आपको क्या सत्यता की यहाँ पर जाँच करनी है, यानी कंटिन्यूटी का यहाँ पर एग्जामिन करना है। यहाँ पर आपको ये फंक्शन यहाँ पर दे रखा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी सिंपल आपको इसमें भी ये करना है कि यहाँ पर आपको इस बार देखिएगा कि यहाँ पर इस बार आपकी जो लिमिट क्या दे रखी है, एक्स इक्वल टू जीरो पे रखना है। पिछली बार था यहाँ पर आपके कि एक्स इक्वल टू ए पे रखना था, इस बार एक्स इक्वल टू जीरो पे यहाँ पर आपको रखना है। तो यहाँ पर एक्स इक्वल टू जीरो दे रखा है। एल एच एल हमारा क्या होता है आपको अच्छी तरह से पता ही है कि लिमिट एच टेंस टू यहाँ पर जीरो होती है, फंक्शन क्या होता है ए प्लस एच होता है यहाँ पर आर एच एल के समय। और यहाँ पर आप क्या करना है, आपको x की जगह जीरो दे रखा है तो इस a की जगह भी क्या आ जाएगा, आपके जीरो आ जाएगा। एक बात का यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि पहले वाले में क्या था, जब भी आपका फंक्शन ए प्लस एच होता था वहाँ पर, वहाँ पर मैं चीज़ यहाँ पर आपको बताना भूल गया था, तो वहाँ पर क्या था x इक्वल टू ए होता था।
तो इस x इक्वल टू ए का मतलब है कि यहाँ पर अगर आपके ए दे रखा है तो इसकी जगह ए ही यहाँ पर आपके आएगा। लेकिन यहाँ पर जब x की जगह जीरो दे रखा है, यानी ये x एक तरह से किसका काम कर रहा है, a की वैल्यू का काम कर रहा है, यानी यहाँ पर a की वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो। यानी अगर यहाँ पर x की वैल्यू जीरो दे रखी है तो आप ये मानिए कि a की वैल्यू है, तो a की वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो दे रखी है। तो हम यहाँ पर इस a की जगह क्या रख देंगे, जीरो हम यहाँ पर रख देंगे, तो क्या आ जाएगा हमारा फंक्शन h आ जाएगा। वहाँ पर क्या दिया होता था, x की value x equal to a था, तो हमारा जैसे फंक्शन a प्लस एच रहता था तो वो a की वैल्यू a ही रहती थी, क्योंकि यहाँ पर x इक्वल टू ए दे रखा है। लेकिन यहाँ पर x की equal x equal to zero है और आपके जो हमेशा x है उसे हम a मान के यहाँ पर करते हैं, तो यहाँ पर a की जगह भी आपको क्या रखना है, जीरो यहाँ पर रखना है। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर a की जगह क्या आ जाता है, आपके जीरो यहाँ पर आ जाता है, और यहाँ पर क्या बच जाएगा, केवल एफ एच यहाँ पर आपके आ जाता है। अब यहाँ पर आपके जो एच आया है उसको आपको कहाँ रखना होता है, ऊपर फंक्शंस में वहाँ पर रखना है। इस बात का आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि वहाँ पर यहाँ पर डायरेक्ट ए प्लस एच को आप इस फंक्शन में मत रख दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको x इक्वल टू जीरो दे रखा है। ऊपर वाले क्वेश्चन में तो x इक्वल टू ए दे रखा था, इसलिए हमने डायरेक्ट ए प्लस एच को फंक्शन में रखा था। लेकिन यहाँ पर आपको x इक्वल टू जीरो यानी एक तरह से आप कह सकते हैं कि यहाँ पर ए की वैल्यू जीरो दे रखी थी, ए की वैल्यू हमने यहाँ पर जीरो रखी तो इसको फंक्शन एच बच गया। अब इसको आपको ऊपर फंक्शन में रखना है। ओके, आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। यहाँ पर क्या आ जाता है, कोस वन अपॉन एच, यहाँ पर आपके आ जाएगा, लिमिट क्या है, एच टेंस टू यहाँ पर जीरो है, एच की जगह हम जीरो रखेंगे तो ये क्या बना देगा, कोस वन अपॉन जीरो बना देगा, और ये क्या बन जाता है हमारा कोस इनफाइनाइट। और एक बात का आप ध्यान रखिएगा, जब भी कोस इनफाइनाइट आता है तो हमेशा जो उसकी लिमिट है वो माइनस वन से और प्लस वन के बीच में यहाँ पर आपके परिमित मान के अंदर होती है, और जिसमें आपका आर एच एल है यानी राइट हैंड लिमिट है वो आपकी विद्यमान उस कंडीशन में नहीं होती है। जब हमारा आर एच एल ही निकला, निकला तो हम एल एच एल निकाल के क्या करें, इसलिए हमारे यहाँ पर आंसर हो जाता है कि यहाँ पर आपका ये कैसा है, यहाँ पर ये सतत नहीं है। अगर ये सतत नहीं है तो ये कैसा होगा, आपका असतत होगा, यानी डिसकंटिन्यूटी यहाँ पर ये हो जाती है। तो डिसकंटिन्यूटी के भी काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पर एग्जाम में बनते हैं। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चंस काफ़ी अच्छी तरह समझ में आ चुके होंगे, और आपकी जो बुक है आपकी बुक में ऐसे क्वेश्चंस आपको कई देखने को मिल जाएंगे, तो आप उनकी प्रैक्टिस करते रहिएगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर आज की काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम पे, जो कि काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में रिपीट होती रहती है, इसे आप मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी क्या है, उससे पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं करे तो प्लीज़ इस सेशन को लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारी जो नेक्स्ट थ्योरम है वो कौन सी थ्योरम है, परिबद्धता प्रमेय है, यानी Boundness Theorem है, जो कि काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछ ली जाती है। प्रमेय हमारी क्या कहती है, आपकी जो यूनिवर्सिटी एग्जाम है या तो आपसे परिबद्धता प्रमेय के नाम से ये क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है कि इसको प्रूफ कीजिए, या आपसे ये डायरेक्ट ये क्वेश्चन बना के दे सकता है। तो आपको परिबद्धता प्रमेय की यहाँ पर ये जो थ्योरम है वो भी अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। इसकी थ्योरम क्या कहती है कि यदि फलन यहाँ पर जो आपके फंक्शन एफ है वो संवृत अंतराल, यहाँ पर आप देखिए संवृत अंतराल यानी क्लोज्ड इंटरवल यहाँ पर ए कोमा बी में सतत हो यानी कंटिन्यूस हो, तो वह उस अंतराल में कैसा होगा, परिबद्ध होगा, यानी बाउंडनेस यहाँ पर आपके होगा। तो एक और इंग्लिश में बता देते हैं, if a function f is a continuous in in a close interval a comma b then it is bounded in that interval. ये आपको प्रूफ करके बताना है, जो कि काफ़ी सिंपल आपके लिए होने वाला है, लेकिन इससे आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पर आप प्रूफ में देखिएगा कि यहाँ पर सबसे पहले कि आपका जो फंक्शन है वो ए कोमा बी में यहाँ पर आपके जो ये संवृत अंतराल का ये ब्रैकेट होता है, आप सबको अच्छी तरह से पता है, मैंने ये पिछली क्लास में बता रखा है। संवृत अंतराल यानी क्लोज इंटरवल में ये कैसा है, सतत यानी कंटिन्यूस है, यानी जो हमें क्वेश्चन में दे रखा है। अगर ये कंटिन्यूस है तो इसके कई सारे उप अंतराल भी हो गए, यानी सब इंटरवल भी हो गए। कौन कौन से हम यहाँ पर मानते हैं कि यहाँ पर आपकी जो शुरुआत वाला तो हमेशा ए रहेगा और लास्ट वाला बी रहेगा, और इसके बीच में आपके कई सारे यहाँ पर उप अंतराल होने वाले, जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं ए से लेकर ए वन तक, फिर ए वन से ए टू तक, ए टू से लेकर ए थ्री तक चलता जाएगा ए एन तक, और लास्ट तो आपका बी यहाँ पर रहने ही वाला है। ओके, अब यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर जो हमारे ए है यहाँ पर उसमें जो हम एक्स को किसमें बिलोंग कर लेते हैं, यहाँ पर जो हमारा पहला उप अंतराल यानी सब इंटरवल है ए कोमा ए वन में हम यहाँ पर बिलोंग करते हैं, यानी विद्यमान है यहाँ पर आपके। और अगर ये कंडीशन आ जाती है तो हमने यहाँ पर आपको कोशी की परिभाषा से बताया था कि यहाँ पर आपको जो एक्स का फंक्शन माइनस ए का फंक्शन उसका मापांक यानी उसका मोड है हमेशा किससे लेस देन होता है, यहाँ पर एक्स फ्लोन से यहाँ पर आपके यहाँ पर लेस देन होता है। ओके, और इस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पर आपके जो F A minus x फ्लोन है वो किससे लेस देन होगा, एफ एक्स से लेस देन होगा, और यहाँ पर एफ एक्स किससे लेस देन हो जाता है, F A plus x फ्लोन से यहाँ पर लेस देन हो जाता है। ये कंडीशन आपको याद रखनी है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा कि हम यहाँ पर जो फंक्शंस का अगर हम मापांक लेते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा कि हम यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर आपके जो फंक्शन एक्स का मापांक है इसमें हम यहाँ पर जो ए का फंक्शन है और ए का जो फंक्शन है उसको माइनस कर देते हैं, यानी एक बार प्लस में और एक बार माइनस में यहाँ पर रख देते हैं। आप बिल्कुल ध्यान से दोबारा देखिएगा कि यहाँ पर आपको जो एक्स का फंक्शन है इसमें हम ए के फंक्शन को प्लस करते और एक बार माइनस करते, क्या करते हैं, एक बार प्लस करते और एक बार माइनस करते। अगर ये कंडीशन हो जाती है तो हमारी इक्वल कैसा हो जाएगा, यहाँ पर आप देखिएगा ये हमारे ग्रेटर देन यहाँ पर हो जाता है। जैसे ये ग्रेटर देन होगा यहाँ पर हम इसे यहाँ पर इसके फंक्शंस को अलग कर देते हैं। यहाँ पर जो ए एफ ए का फंक्शन इसका मापांक अलग हो जाएगा और F X minus F A का मापांक यहाँ पर आपके अलग हो जाता है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा कि जो एक्स का फंक्शन है वो यहाँ पर किससे लेस देन होगा, यहाँ पर आपके एफ ए के फंक्शंस और प्लस एक्स फ्लोन से यहाँ पर आपके लेस देन होता है। यहाँ पर आप ये देखिएगा पूरी वैल्यू हमारी क्या काम करती है, एक्स फ्लोन का काम करती है, जैसे कि हमने यहाँ पर ऊपर भी आपको बताया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि F X minus F A ये यहाँ पर किससे यहाँ पर बिलोंग करती है, आपके यहाँ पर ये आपके एक्स फ्लोन से करती है। तो हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, F X minus F A को एक्स फ्लोन हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर हमारी कौन सी इक्वेशन आ जाती है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट यहाँ पर ये आ जाती है। उसके बाद आपकी यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर आपको जो अब इस एक्स यहाँ पर दे रखा है, अब वहाँ पर हमने एक्स को किस में बिलोंग करा था, वहाँ पर ए, ए और ए वन में हमने यहाँ पर बिलोंग करा था। इस बार ए वन को हम किसमें बिलोंग करते हैं, A one comma A two में हम यहाँ पर बिलोंग करते हैं। इस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पर आपको जो एक्स का फंक्शन है माइनस यहाँ पर ए, ए वन का फंक्शन से उसका मापांक हमेशा किससे लेस देन होता है, एक्स वन से लेस देन होता है। इस कंडीशन में आपको जो ए, ए वन ए वन का जो फंक्शन माइनस एक्स फ्लोन है वो किससे लेस देन होगा, एक्स के फंक्शन से, और ये किससे लेस देन होगा, ए वन के फंक्शन प्लस एक्स फ्लोन से यहाँ पर लेस देन हो जाता है। इस कंडीशन में हम एक्स का क्या निकालेंगे, यहाँ पर मापांक हम यहाँ पर निकालेंगे।
तो इसका मापांक निकालने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर जो एफ का एक्स का फंक्शन है इसमें हम ए के ए वन के फंक्शंस और ए वन के फंक्शंस को क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, यानी एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, जैसे अभी ऊपर हमने अभी करा था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एफ ए वन का तो अलग से यहाँ पर मापांक आ जाता है और इस वाली वैल्यू को हम क्या लिख सकते हैं, F X minus F A one को हम इसे एक्सप्लोन यहाँ पर लिख सकते हैं। और यहाँ पर आप देखिएगा, और यहाँ पर जो हमारे एफ, एफ ए वन आया यानी ए वन का जो फंक्शन आया उसको हम क्या लिख सकते हैं, उसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं ए का फंक्शन प्लस एक्सप्लोन। कहाँ से, तो हमारे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम एक्स के फंक्शन की जगह क्या लिख सकते हैं, ए का फंक्शन प्लस एक्सप्लोन हम यहाँ पर लिख सकते हैं। लेकिन आप कहेंगे कि सर यहाँ पर तो एफ ए लिखा हुआ है, एफ ए वन लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जो हमारा फंक्शन एक्स है वो एफ ए फंक्शन के इक्वल यहाँ पर हमारे होता है। तो यहाँ पर अगर आपके एक्स का फंक्शन है तो हम इसे यहाँ पर एफ ए वन भी मान सकते हैं। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए का फंक्शन प्लस एक्सप्लोन हम उस जगह पे वहाँ पर लिख सकते हैं। तो बाई इक्वेशन सेकंड हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, एफ ए वन की जगह एफ ए का फंक्शन यहाँ पर प्लस एक्सप्लोन, और यहाँ पर बाहर तो पहले से एक्सप्लोन यहाँ पर दे रखा था। ये क्या हो जाती है हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड यहाँ पर हो जाती है। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी एक्सप्लोन है, यहाँ पर भी एक्सप्लोन है, तो ये कैसे हो जाएगा, टू एक्सप्लोन यहाँ पर आपके आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसी अगर प्रक्रिया को हम यहाँ पर बार बार दोहराते रहेंगे तो इससे आपको यह देखने को मिलेगा, अभी यहाँ पर ये टू एक्सप्लोन है, फिर आपके थ्री एक्सप्लोन आएगा, इससे बढ़ता जाएगा और ये कहाँ तक जाएगा, आपके एन एक्सप्लोन तक यहाँ पर ये आपके चला जाएगा। और ये आपका अगर ये कंडीशन आती है तो इस कंडीशन को देखते हुए हम क्या कह सकते हैं कि ए का जो फंक्शन है माइनस एन एक्सप्लोन है वो किससे लेस देन होगा, एक्स के फंक्शन से, और एक्स का फंक्शन किससे लेस देन होगा, ए के ए के फंक्शन और प्लस एन एक्सप्लोन से यहाँ पर आपके लेस देन ये हो जाता है। अगर ये कंडीशन आ जाती है तो यही कंडीशन हमें यहाँ पर निकालनी थी, यानी हमारे जो यहाँ पर आप देखें संवृत अंतराल ए कोमा बी था हमारे यहाँ पर क्रॉस इंटरवल, वो फंक्शन में कैसा हो जाता है, परिबद्ध हो जाता है, यानी बाउंडेड यहाँ पर हो जाता है। इस वाले थ्योरम को आपको एक बार दोबारा यहाँ पर देख लेना है, इसको अच्छी तरह समझ लेना है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट आपकी ये थ्योरम होती है और काफ़ी बार पूछी गई है। आई होप आपको समझ में आ चुकी होगा। अगर तब भी थोड़ी दिक्कत आई है तो वीडियो को थोड़ा पीछे देख के दोबारा देखिए, आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगी। और एक दो बार इस, इसकी आप अगर प्रैक्टिस भी कर लेते हैं तो आपको और अच्छी तरह से बेटर समझ में यहाँ पर आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर मैथ्स में मैंने आपको सभी क्लासेस में कहा है कि आपको प्रैक्टिस करना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जरूरी रहता है। उसके बाद हमारे यहाँ पर जो नेक्स्ट क्लास होगी वो भी हमारी यहाँ पर थ्योरम बेस पे होने वाली है, क्योंकि जो अभी हमारी नेक्स्ट क्लास में हम जो दो तीन थ्योरम कराने वाले वो भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली है, उसके भी एग्जाम में पूछने की यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चांस बने रहते हैं। तो आप हमारे साथ हमारे नेक्स्ट क्लास में बने रहिएगा। आज की क्लास आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।